हेलो एवरीवन, मैं MITHUN SINGH स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। KASTURBA GANDHI आवासीय बालिका विद्यालय में यहां से आपको एक नई शिक्षक भर्ती देखने को मिलेगी। नई शिक्षक भर्ती इन सेंस में आपको मैं बता रहा हूं क्योंकि इससे पहले भी बहुत सारी वैकेंसीज आती रहती है। और आपको मैं बता दूं, KASTURBA GANDHI बालिका विद्यालय में आने वाले समय में और भी जगह से आपको रिक्रूटमेंट देखने को मिलेगी। अगर आप KASTURBA GANDHI में आप जो है कैरियर बनाना चाहते हो, यहाँ पे एज अ टीचर ज्वाइन करना चाहते हो, तो नीचे अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम लिख दे। जब भी आपके डिस्ट्रिक्ट या फिर आपके ज़िले से रिक्रूटमेंट आएगी उसकी सूचना आपको दी जाएगी। आगे बढ़ते हैं और सीधे मैं आपको बता दूं, LAST DATE इसका 15 AUGUST रखा गया है, लेकिन मैं आपको टेक्निकली बताऊं तो 15 AUGUST को सभी संस्थान बंद रहते हैं, तो आपको 14 को ही LAST DATE मानना है, 14 AUGUST को ही आखिरी डेट मानना है। अदरवाइज आपका जो है फॉर्म कभी भी पहुंच नहीं पाएगा ऑन टाइम, याद रखिएगा। सैलरी चौबीस हज़ार दो सौ रुपये आपको पर मंथ यहाँ पे इन हैंड मिलने वाला है। आगे बढ़े उससे पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के बीच इस वीडियो को शेयर करें। क्या पता किन्हें जो है जॉब की आपसे भी ज़्यादा नीड हो सकती है, तो उन तक इस वीडियो को जरूर पहुंचाएं। अब देखिए ये रहा पीडीएफ, ऑफिशियल पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम पे भी मिल जाएगा, यहाँ से आप देख सकते हो। और ये पीडीएफ कितना अच्छा सरकार ने बनाया है बताओ, यहाँ से आप देखकर क्या पढ़ लोगे ये बताओ मुझे, कुछ नहीं पढ़ पाओगे ना। सरकार ऐसे ही आपके लिए जो है आपके लक को आपके हथेली पर ऐसा ही लिख रही है। सरकार को नहीं फर्क पड़ता है कि आप जॉब लो नहीं लो, इन्हें किसी भी तरह की कोई समस्या नहीं रहने वाली है। खैर अब यहाँ से आप पढ़ ही नहीं पाओगे कुछ, लेकिन इसका भी इंतज़ाम मैंने किया है आपके लिए। देखो मैं आपको सबसे पहले कुछ जो फंडामेंटल चीज़ें हैं वो समझा देता हूँ, उसके बाद मैं आपको सब्जेक्ट भी दिखा दूंगा। अलग से एक न्यूज़पेपर में कटिंग आई थी एडवर्टीजमेंट की, वहाँ से मैं आपको सब्जेक्ट दिखा दूंगा। देखिए मिनिमम एज 25, मैक्सिमम 45 रखी गई है। चौबीस हज़ार दो सौ रुपये आपको पर मंथ यहाँ पे दिया जाएगा। आगे देखिए और, और जो अलग-अलग वैकेंसी है, जैसे देखो यहाँ पे मैंने किसी तरह से पढ़ पाया क्योंकि यहाँ पे बीपीएड लिखा हुआ था, सीपीएड लिखा हुआ था, यानी कि ये शारीरिक शिक्षा की जो है शिक्षक की रिक्रूटमेंट आई है। और यहाँ पे देखो कंप्यूटर टीचर की भी रिक्रूटमेंट आपको देखने को मिलेगी। अगर मैं यहाँ से बात करूँ, देखो ये, ये सब सब्जेक्ट में से ये रहा आर्ट एंड क्राफ्ट वाला है वैकेंसी, ये जो है आर्ट एंड क्राफ्ट की एक वैकेंसी है। उर्दू शिक्षिका की भी रिक्रूटमेंट है। इसके अलावा ये चौकीदार की वैकेंसी है शायद, वेट ए मिनट, नहीं ग्रेजुएशन लिखा हुआ है, हाँ ये लेखाकार की वैकेंसी है, अकाउंटेंट की रिक्रूटमेंट है यहाँ पे, ठीक है। और ये क्लास 8 है, यानी कि ये रसो, रसो, सहायक रसोईया की रिक्रूटमेंट है, एक रसोईया की रिक्रूटमेंट है और एक चौकीदार की रिक्रूटमेंट है। अब मैं आपको जो है नीचे लेकर चलता हूँ और यहाँ पे क्या-क्या मांगा गया है वो मैं आपको दिखा, ये मुझे समझ में नहीं आता कि पीडीएफ बनाने वाले ने पैसा लिया था या फ्री में बना दिया था पीडीएफ। उसके बाद ठीक है पीडीएफ गलत बन गया, ख़राब बन गया, लेकिन ऐसे आपने कैसे अपलोड कर दिया वेबसाइट पे, पता नहीं। सरकारी काम में इतनी घा-, लापरवाही समझ में नहीं आ रहा। देखो एक तो सबसे पहले आपको 10th से लेकर के ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन जो भी आपने करा है वो आप यहाँ पे सभी का सर्टिफिकेट, मार्कशीट सब कुछ आप जो है अपलोड कर दोगे। ये हुआ पहली बात। दूसरी बात, आपको कास्ट सर्टिफिकेट भी यहाँ पे करना है, रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट भी आपको यहाँ पे देना है और आधार कार्ड वगैरह भी आपको यहाँ पे देना है। साथ में दो लिफाफा भी आपको यहाँ पे अटैच कर देना है। दो लिफाफा में क्या होगा भाई, आपका एड्रेस और बयालीस बयालीस रुपये का डाक टिकट आपको अंदर में जो है ये फिल करके पहुँचा देना है। और बड़े से लिफाफे अंदर के अंदर में जो है ये बयालीस बयालीस रुपये का जो टिकट लगा हुआ लिफाफा है ये अंदर आप रखोगे। साथ में टेंथ से लेकर के जो भी सर्टिफिकेट वगैरह है इसी में आपको मोड़ कर डालना है। और जो बड़ा सा लिफाफा है ना उसके ठीक ऊपर में जो भी आपका सब्जेक्ट है, जिस सब्जेक्ट से आप अप्लाई कर रहे हो वो सब्जेक्ट, साथ में आपकी कैटेगरी, जैसे कि अगर आप जनरल हो तो यूआर लिखोगे, ओबीसी हो तो ओबीसी लिखोगे, एससी एसटी वर्ग से आते हो तो आप एससी एसटी वर्ग यहाँ पे लिख दोगे, ठीक है। रेड पेन से बड़ा सा आपको लिख देना है। अब देखिए मैं आपको ले चलता हूँ इसके वेबसाइट पर। एक्चुअली वेबसाइट पे क्या ही ले जाऊंगा मैं आपको, वेट ए मिनट। ये रहा इसका न्यूज़पेपर की कटिंग, ठीक है। कौन कौन से सब्जेक्ट की रिक्रूटमेंट आई है, हिंदी की, इंग्लिश की, गणित की, विज्ञान की, सामाजिक विषय की, यानी कि सब सब्जेक्ट की रिक्रूटमेंट आ चुकी है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे मांगा क्या गया है। हिंदी के लिए अगर आप जा रहे हो तो हिंदी में आपका ग्रेजुएशन, हिंदी और संस्कृत भी आप पढ़े हो तभी आप यहाँ पे काम आपका चलेगा। इंग्लिश में ग्रेजुएशन, साथ में सभी के लिए देखिए बीएड होना ज़रूरी है, बीएड का होना ज़रूरी है। दूसरा प्रायोरिटी ये है ग्रेजुएशन सब्जेक्ट में, दूसरा बीएड। तीसरा क्या होना चाहिए, कोई भी टेट परीक्षा आपने जो है पेपर टू पास कर रखी हो। यहाँ पे प्राथमिक लिख रखा है इन्होंने, पता नहीं कौन सा नशा ये करते हैं, क्योंकि यहाँ पे जो सिक्स टू एट वाली क्लासेस होती है ना, तो आपको सिक्स टू एट वाला ही क्लास को पास करना होता है। तो टेट अगर आपने कर रखा है, चाहे वो टेट यूपी टेट हो, एमपी टेट हो, राजस्थान टेट हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। कोई भी टेट अगर आपने कर रखा है पेपर टू से, याद रखिएगा, तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो जाते हो। लेकिन कंप्यूटर टीचर के लिए टेट की ज़रूरत नहीं है, कला क्राफ्ट टीचर के लिए टेट की ज़रूरत नहीं है, उर्दू शिक्षिका के लिए भी टेट की ज़रूरत नहीं है। अब ये जो वैकेंसी है मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ देख लीजिए, कार्यालय जिला शिक्षा बेसिक अधिकारी हरदोई से ये रिक्रूटमेंट आई है। कहाँ से आई है? हरदोई से। तो आपको जो एड्रेस आप बड़े वाले लिफाफा में लिखकर भेजोगे ना, इसी एड्रेस पे आपको लिखकर भेज देना है। पंद्रह आठ दो हज़ार चौबीस इसकी LAST DATE रखी गई है। और ये जो आप भेजोगे, यहाँ पे देखिए लिख रखा है पंजीकृत डाक या फिर स्पीड पोस्ट के माध्यम से आप भेजोगे। कैसे भेजोगे? स्पीड पोस्ट के माध्यम से भेजोगे। आप जो है नॉर्मल डाक से भेजोगे तो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। तो इन चीज़ों का ध्यान में रखिएगा। बाय the way, video के आखिरी पोजीशन में पहुंच चुके हैं, यहाँ पे सारी बातें आपको बता दी गई है। एप्लीकेशन फॉर्म भी शायद इनके साथ ही इन्होंने अटैच करके दिया होगा। माशाअल्लाह इनका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो भी बहुत अच्छा है, ठीक है। आप लोग खुद से अगर निकलवा सकते हो तो दूसरे जगह के किसी, I mean Chitrakoot से भी अभी हाल में ही रिक्रूटमेंट आया है, उसकी भी पीडीएफ मैंने टेलीग्राम पे अपलोड कर दी है। तो चित्रकूट वाला जो है पीडीएफ से ही आप फिल करके इसे भेज देना। दूसरी बात, आप डिस्ट्रिक्ट का नाम अपना नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, ताकि जब भी रिक्रूटमेंट आए यहाँ से तो आपको उसकी सूचना दे पाऊँ मैं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को शेयर भी करना है और इस वीडियो को शेयर भी करना है और साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी करना है। अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाएंगे। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.